हेलो गाइज आज की पहली टेक्नियूज है वन प्लस कंपनिक तरफ से दोस्तों इसका अपकमिंग वन प्लस नॉड की एक और इंफर्मिशन सामने आई है इसमें आपको अब एमोलेट डिस्प्लेय देखने को मिलेगी और यह इंफर्मिशन खुद कंपनी ने टीज किया है इ 15 जुलाई से इसके प्री और बुकिंग अमजन पर स्टार्ट हो रही है आप वहां से इसे प्री बुक करा सकते हैं दोस्तों यह थे वन प्लस नॉड के कुछ इंफर्मिशन जो सामने आई थी और जैसे कुछ भी सामने आता है इस स्मार्टफोन के बारे में तो मैं आपको बताता हूं आज की दूसरी टेक न्यूज है एलजी कंपनी तरफ से दोस्तों पहले यह कंपनी सिर्फ अपने एलेक्ट्रोनिक्स के प्रोडक्ट को लांच करते थी बट अब ध्रिय ध्रे यह स्मार्टफोन की भी दुनिया में आ रही है इनका नया अपकमिंग स्मार्टफ प्रोडक्स पसंद है तो यह न्यूज आपको पसंद आई होगी आज चाओमी के रेड्मी ब्रेंड के दरफ से दोस्तों इसका नया स्मार्टफोन जो इसके नोट 9 सरी से होगा इसका नाम रेड्मी नोट 9 है दोस्तों अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि रेड्मी ने अभी केवल रेड्मी नोट 9 प्रो और रेड्मी नोट 9 प्रो मैक्स लाउंच किया है रेड्मी नोट 9 अभी नहीं आया है यह स्मार्टफोन इंडिया में 20 गुलाई को लाउंच हो सकता है अगर इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें 6.53 इंच का हेलो जी 85 प्रोसेसर है दोस्तों यह प्रोसेसर कोई बुरा नहीं है यह भी एक अच्छा प्रोसेसर है आपको तो पता ही है इसके पहले वाला प्रोसेसर मीडियाटक हेलो जी नाटिटी क्वैल कॉम स्नापडरेगन के 730 जी से भी अच्छा है इस स्मार्टफोन में 5020 मह की बैटरी है जो 18 वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है चार्जिंग के लिए इसमें यूजबी टाइप सी पोल दिया गया है इस स्मार्टफोन में आपको ब्लूटूथ वाइफाई 4G कनेक्टिविटी और 3.5 mm हैडफोन जैक भी मिलेगा इसके लावा इस प्राइस अभी नहीं सामने आई है तो दोस्तों यह स्मार्टफोन बहुत तगड़ा है इसमें आपको बिल्कुल नया कॉयल कॉम स्नापड़कन 865 प्लस चिप्सेट मिलेगा और दोस्तों मैं आपको बता दूँं कि आसुस का रोग फोन 3 वी बाइस जुलाई को लाउंच ह होने वाला है यह भी स्मार्टफोन बहुत तगड़ा है इसमें क्वाइल कॉम स्नापड़कन का 865 प्लस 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 है तो दोनों तगड़े स्मार्टफोन एक ही डेट पर लॉंच होंगे तो दोस्तों मुझे कमेंड करके बताईए कि आपको कौन सा स्मार्टफोन ज्याद प्लस में 8 मेंगापिक्सल का रियर कैमरा है जो एक लेडी फ्लैश के साथ आता है सेलफी के लिए इसमें 5 मेंगापिक्सल का सेलफी कैमरा दिया गया है लावाजे 61 प्रो में 1.6 GHz ऑक्तो कोर प्रोसेसर है जो अभी भी अन्नून है कि इसमें कौन सब्रोसेसर होगा क्या और चार्जिंग के लिए इसमें माइक्रो यूस्बी पोल्ट दिया गया है इस स्मार्टफून ने ब्लूटूथ वाइफाई हॉट्सपॉर्ट 3.5 mm हैडफोन जैक होंगे और इसमें OTG का भी सपोल्ट दिया गया है अब लग मुझे कमन करके जरूर बताना कि आपको लावा जी 61 प्रो स्मार्टफून कैसा लगा तो दोस्तों आज की टेक न्यूज होती है जिसमाप वीडियो पसंद आई तो एक लाइक तो बनता है और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब क कर लेना क्योंकि मैं ऐसे टेक न्यूज वाली वीडियो अप्लोड करता रहता हूं और बैल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मैं जब भी वीडियो अप्लोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए